मंदलवार व्रत की कथा मंदलवार व्रत की कथा इस प्रकार से है प्राचीन समय में रिशिनगर में केश्वदत ब्राहमन अपनी पत्नी अंजली के साथ रहता था केश्वदत को धन संपत्ती की कोई कमी नहीं थी सभी लोग केश्वदत का सम्मान करते थे लेकिन कोई संतान नहीं होने के कारण केश्वदत बहुत चिंतित रहा करता था उत्रप्राप्ती की इच्छा से दोनों पतिपत्नी प्रत्येक मंगलवार को मंदिर में जाकर हनुमान जी की पूजा करते थे विधिवत मंगलवार का व्रत करते हुए उन लोगों को कई वर्ष बीट गए पर उन्हें संतान की प्राप्ती नहीं हुई केश्वदत बहुत निराश हो गए लेकिन उन्होंने व्रत करना नहीं छोड़ा कुछ दिनों के पश्चात केश्वदत पवनपुत्र हनुमान जी की सेवा करने के लिए अपना घरबार छोड़ जंगल चला गया और उसकी धर्मपत्नी अंजली घर में ही रहकर मंगलवार का व्रत करने लगी इस प्रकार से दोनों पतिपत्नी पुत्रप्राप्ती की इच्छा से मंगलवार का विधिवत व्रत करने लगे एक दिन अंजली ने मंगलवार को व्रत रखा लेकिन किसी कारणवश उस दिन वह हनुमान जी को भोग नहीं लगा सकी और सूर्यास्त के बाद भूखी ही सो गई तब उसने अगले मंगलवार को हनुमान जी को भोग लगाए बिना भोजन नहीं करने का प्रण कर लिया छै दिन तक वह भूखी प्यासी रही साथवे दिन मंगलवार को अंजली ने हनुमान जी की विधिवत रूप से पूजा अर्चना की लेकिन तभी भूख प्यास के कारण वह बेहोश हो गई अंजली की इस भक्ती को देखकर हनुमान जी प्रसन हो गए और उसे स्वपन देते हुए कहा उठो पुत्री मैं तुम्हारी पूजा से प्रसन हूँ और तुम्हे सुन्दर और सुलोग्य पुत्र होने का वर देता हूँ यह कहकर पवन पुत्र अंतरधान हो गए तब तुरंत ही अंजली ने उठकर हनुमान जी को भोग लगाया और स्वय भी भोजन किया हनुमान जी की अनुकमपा से कुछ महीनों के बाद अंजली ने एक सुन्दर बालक को जन्म दिया मंदलवार को जन्म लेने के कारण उस बच्चे का नाम मंदल प्रसाद रखा गया कुछ दिनों के बाद केश्वदत्त भी घर लौट आया उसने मंदल को देखा तो अंजली से पूछा यह सुन्दर बच्चा किसका है अंजली ने खुश होते हुए हनुमान जी के दर्शन देने और पुत्र प्राप्त होने का वर्दान देने की सारी कथा सुना दी लेकिन केश्वदत्त को उसकी बातों पर विश्वास नहीं हुआ उसके मन में यह कलुशित विचार आ गया कि अंजली ने उसके साथ विश्वास घात किया है और अपने पापों को छिपाने के लिए जूट बोल रही है केश्वदत्त ने उस बच्चे को मार डालने की योजना बनाई एक दिन केश्वदत्त स्नान करने के लिए कुए पर गया मंगल भी उसके साथ था केश्वदत्त ने मौका देखकर मंगल को कुए में फेंक दिया और घर आकर बहाना बना दिया कि मंगल तो कुए पर मेरे पास पहुचा ही नहीं केशवदत के इतने कहने के ठीक बाद मंगल दौरता हुआ घर लोट आया केशवदत मंगल को देखकर बुरी तरह हैरान हो उठा उसी रात हनुमान जी ने केशवदत को स्वपन में दर्शन देते हुए कहा तुम दोनों के मंगलवार के व्रत करने से प्रसंद होकर पुत्रजन्म का वर मैंने प्रदान किया था फिर तुम अपनी पतनी को कुल्टा क्यों समझते हो उसी समय केशवदत ने अंजली को जगा कर उससे क्षमा मांते हुए स्वपन में हनुमान जी के दर्शन देने की सारी कहानी सुनाई केशवदत ने अपने बेटे को हरदय से लगा कर बहुत प्यार किया उस दिन के बाद सभी आनंद पूर्वक रहने लगे मंगलवार का विधिवत वरत करने से केशवदत और उनके परिवार के सभी कष्ट दूर हो गए इस तरह जो स्त्री पुरुष विधिवत रूप से मंगलवार के दिन वरत रखते हैं और वरत कथा सुनते हैं अंजने पुत्र हनुमान जी उनके सभी कश्टों को दूर करते हुए उनके घर में धन समपत्ती का भंडार भर देते हैं और शरीर के सभी रक्त विकार के रोग भी नश्ट हो जाते हैं.